अस्सलाम वालेकुम, welcome back to Rumana's world. तो आज हम बनाने वाले हैं Atishi Chicken, जिसे आप Atishi Murgh भी बोल सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होती है। तो चलिए मेरे किचन में देखते हैं कि कैसे बनाया Atishi Chicken। तो सबसे पहले मैंने एक बोल ले लिया था, उसमें मैंने डाला है एक कप Hung Curd है। इसे आप एक दही लीजिए और उसे एक छन्नी में रख दीजिए और जो दही का सारा पानी है वो निकल जाएगा और आपको एक अच्छी सी गाढ़ी सी दही मिल जाएगी। तो उसमें मैंने डाला है एक चम्मच धनिया पाउडर और उसके बाद एक चम्मच डालेंगे हम उसमें लाल मिर्च पाउडर। आपको और तेज़ चाहिए तो आप एक चम्मच और ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद हम इसमें ले लेंगे एक चम्मच नमक, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको लेना है। और उसके बाद इसमें लेना है एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च लेना है, इससे कलर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है इसलिए मैंने एक चम्मच लिया है। एक चम्मच ले लेंगे हम Chaat Masala Powder और एक चम्मच हम इसमें डालेंगे तंदूरी मसाला, जो चिकन तंदूरी मसाला है ये। और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे ये दो चम्मच मैंने लिया है Red Chilli Sauce जो होता है वो, ये बहुत स्पाइसी होता है तो ये मैंने ले लिया है दो चम्मच। और तकरीबन दो चम्मच के ही जितना अब हम इसमें ले लेंगे Green Chilli Sauce, ये दोनों डालना है इसमें। और इससे टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। जो Atishi Murgh हम बनाते हैं ना, इससे इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच इसमें हमें डालना है ये जो फूड कलर आता है वो, अगर आपको नहीं डालना है ये ऑप्शनल है, आप स्किप कर सकते हैं। और एक मैंने लिया था नींबू का, इसमें रस डाल दिया है। और दो चम्मच मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया था। ये डालने के बाद आपको इसे बहुत ही अच्छी तरीके से ना मिक्स कर लेना है, एक बहुत ही अच्छा सा बैटर बना के तैयार कर लेना है इस तरीके से देखिए। और यहाँ पे देखिए कितना अच्छा सा बैटर बन के तैयार हो चुका है। तो चिकन को अब हम इसमें डाल देंगे इसमें मैरिनेशन के लिए। और चिकन मैंने ये वन Kg Chicken लिया था मैंने, और इसमें मैंने अच्छे तरीके से कट्स भी लगा लिए थे और इसे वॉश करके अच्छे से ड्राई कर लिया था पानी मैंने। तो इसे अब इसमें डाल के हम ना बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसे हमें तकरीबन एक से दो घंटे के लिए रखना है फ्रिज में, ताकि जो मैरिनेशन है ना वो बहुत ही अच्छी तरीके से हो जाए। अगर आप इसमें जितना ज़्यादा टाइम मैरिनेशन के लिए देंगे ना चिकन उतना ही ज़्यादा जूसी और सॉफ्ट बन के तैयार होता है। तो ज़्यादातर कोशिश करिए कि इसे एक या दो घंटे के लिए आप मैरिनेशन के लिए रख दीजिए। तो यहाँ पे देखिए दो घंटे हो चुके हैं और अब हम इसे तो चलिए मैं बताती हूँ कि क्या करना है।
फ्राई करेंगे।
तो सबसे पहले मैंने एक पैन ले लिया था, उसमें मैंने डाला है दो चम्मच इसमें बटर डाला था मैंने। जब बटर मेल्ट हो गया तो उसमें मैंने दो ही चम्मच ऑयल डाल दिया था। और अब इसे अच्छी तरीके से हम ना मिक्स कर लेंगे। देखिए यहाँ पे बटर जो है वो भी मेल्ट हो चुका है। तो अब हम यहाँ पे इस मिक्स करने के बाद ऑयल और बटर को यहाँ पे जो हमारी चिकन की पीसेस है ना वो एक एक करके हमें यहाँ पे रख देना है। और फ्लेम को ना आपको हाई करके रखना है। अगर आप लो फ्लेम रख देंगे तो बहुत ज़्यादा पानी रिलीज़ हो जाएगा। तो यहाँ पे फ्लेम को देखिए मैंने हाई कर दिया था और यहाँ पे मैंने चिकन की जो साइड्स है ना वो चेंज कर दी है। एक साइड से थोड़ा सा मुझे पका हुआ लग रहा था तो मैंने साइड चेंज कर दी है। तो ये देखिए ये साइड यहाँ पे मैंने चेंज कर दिया है और इसी तरीके से आप दूसरी साइड भी चेंज कर दिया। फ्लेम को हाई रखिएगा। उसके बाद हाई करने के बाद आपको चिकन को ढक कर आपको पका लेना है इसे 10 मिनट्स के लिए। जब 10 मिनट्स के लिए आप इसको मीडियम फ्लेम में पकाएंगे ना, तो चिकन आपका बहुत ही अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाएगा और जूसी भी बनके तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने फ्लेम को मीडियम कर दिया है और चिकन को यहाँ पे मैंने ढक के पका लिया था। तो देखिए यहाँ पे अब ये रेडी हो चुका है और अब हम यहाँ पे ऐड कर देंगे जो हमारी शेजवान सॉस होता है ना, वो हमें यहाँ पे डाल देना है, एक चम्मच डालना है। उससे क्या होता है ना, फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। आप स्टार्ट में भी मैरिनेशन में भी डाल सकते थे, लेकिन मैंने यहाँ पे लास्ट मोमेंट पे मैंने ऐड किया है। और देखिए यहाँ पे चिकन बहुत ही अच्छी तरीके से गल चुका है, सॉफ्ट भी हो गया है और ग्रेवी भी थिक हो गई है। तो अब हम यहाँ पे ना स्मोक लगा लेंगे। तो मैंने एक कोल को अच्छे से तरीके से गर्म कर लिया था और अब हम यहाँ पे डाल देंगे। मैंने यहाँ पे देसी घी डाला था, ये अच्छी तरीके से स्मोक यहाँ पे लगा दिया है मैंने। और अब हम फिर क्या करेंगे, जो सारे चिकन्स है ना उसको यहाँ पे ग्रिल कर लेना है। आप एक नेट ले लीजिए और वहाँ पे सारे चिकन्स को रख के यहाँ पे अच्छी तरीके से आप यहाँ पे सारा चिकन को ग्रिल कर लीजिए। और देखिए यहाँ पे खुशबू इतनी ज़्यादा अच्छी आ रही है ना, ये सॉसेस वगैरह डालने की वजह से ना इसका टेस्ट ही बिल्कुल अलग हो जाता है, अलग सा टेस्ट आता है।
बहुत ही
जब आप इसे बनाएंगे ना तो आपको बहुत पसंद आएगी। और मैंने इससे पहले ना अपनी चिकन बर्रा की रेसिपी डाली है मेरे चैनल पे, जाके आप देख सकते हैं, बहुत ही यूनिक बहुत ही टेस्टी रेसिपी मैंने बताया है। तो अब यहाँ पे जो हमने जिस पैन में हमने चिकन फ्राई किए थे ना, उसमें देखिए ये ग्रेवी बची हुई है, तो हम यहाँ पे एक ग्रेवी बना के रेडी कर लेते हैं। तो जो हमने मैरिनेशन के लिए जो बैटर बनाया था ना, वो देखिए बचा हुआ है, तो वो हम यहाँ पे डाल देंगे। और इस उसे भी हम ना अच्छी तरीके से मीडियम फ्लेम में बहुत अच्छे से भून के पका लेना है आपको। देखिए यहाँ पे ग्रेवी कितनी अच्छे से रेडी हो चुकी है बन भून कर। और यहाँ पे अभी हमें डाल देना है दो चम्मच मैंने यहाँ पे फ्रेश क्रीम डाल दिया था, इससे भी टेस्ट क्रीमी सा टेस्ट आता है तो वो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। जिसको रोटी से खाना है तो वो एक ग्रेवी के साथ ना आ, खा सकता है, बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। आप ये ग्रेवी ज़रूर से बनाइएगा, इसके साथ मज़ा आता है खाने में। और यहाँ पे देखिए ये ग्रेवी भी बिल्कुल रेडी हो चुकी है, कितनी अच्छी से थिक सी ग्रेवी बनके तैयार हुई है। तो ये ग्रेवी अगर आप इसमें चिकन डाल के आप चिकन को भी सौटे कर सकते हैं, वरना आप इसे अलग से भी खा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरा चिकन बिल्कुल तंदूर होके रेडी हो चुका है। तो अब हम यहाँ पे डाल देंगे मेल्टेड बटर। आप ज़्यादा सा बटर यहाँ पे ऐड करिए, इससे टेस्ट अच्छा आता है, बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट इन्हांस हो जाता है। तो यहाँ पे अब हम डाल देंगे दो से तीन चम्मच फ्रेश क्रीम, ये आप डालिए। और क्योंकि बच्चों की फेवरेट है, उसे टेस्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। यहाँ डालने के बाद जो है मैं आप लोगों को तोड़ के दिखाती हूँ कि इतना ज़्यादा अच्छा ये सॉफ्ट एंड जूसी बन के तैयार हुआ था कि बहुत ज़्यादा आप इसे ज़रूर से ट्राई करिए और ना आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली ये रेसिपी। और मुझे कमेंट्स में भी ज़रूर से बताइएगा कि कैसी लगी ये रेसिपी। और मैंने ना बहुत अच्छी अच्छी रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोड करके रखा है। इससे पहले मैंने क्रीमी भी आ, क्रीमी मलाई टिक्का डाला था, वो भी आप जाके देख सकते हैं।
तो चैनल को सब्सक्राइब।
सब्सक्राइब करिएगा, वीडियोस को एंड तक देखिएगा और मेरी वीडियोस कैसी लगती है वो भी बताइएगा। फिर मिलूंगी एक नई वीडियो और नई रेसिपी के साथ।
तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखें और दुआ में याद रखें। मैं ऐसी बहुत सारी नई नई रेसिपी आप लोगों से शेयर करती रहूँगी इंशाल्लाह। अगर आपको कोई नई रेसिपी देखना है तो मुझे कमेंट्स में वो भी आप बता सकते हैं। अल्लाह हाफिज़, अपना बहुत सारा ख्याल रखें। Thanks for.